English, Math, Science, Social Studies, पूरी स्कूल लाइफ वही गिने चुने सब्जेक्ट्स, पर कुछ स्कूल ऐसे हैं जहां अनोखे सब्जेक्ट्स पढ़ाई जाते हैं, मिसाल के तौर पर इंडोनेशिया का ग्रीन स्कूल, यहां ग्रीन स्कूल पढ़ाई जाती है, स्चूडिन्ट यहां स्कूल क सालाना कार्बन फूट्प्रिंट तयार करते हैं और फिर उसकी भरपाई के लिए पेड़ भी लगाते हैं, खुद्रत की गोध में बने स्कूल की शुरूआत पांच साल पहले हुई, और अब दुनिया के अलग-अलग कोनों से बच्चे यहां पढ़ने आ रही हैं ताय जून बड़ी मेहनत कर रहे हैं, आफिर वो दुनिया को बचाना चाहते हैं, जून का ध्यान आज इस तालाब पर है प्रेवरन को लंबे समय तक बचा कर रखना यही उनका मकसद है, आज सुबह तालाब के मेड़कूं और बाखी जीवों की बात चल रही है यह हैं इंडोनेशिया इद्वी बाली में ग्रीन स्कूल बास के जंगल की ओट में छिपाए स्कूल उबूद शहर से करीब 15 मिनट तूर है बच्चों का क्लासरूम सीमेंट से बने कमरे नहीं बलके यह जोपडियां हैं पढ़ाई क्लास के बाहर भी होती है पेड़ पौधों और प्रकृती से बच्चे सीखते हैं आज सुबह ग्रीन स्टेडीज पढ़ाया जा रहा है टीचर पूछते हैं क्या आप फूल अलग-अलग उगाना चाहेंगे या एक साथ और कुछी देर में एक पूरा बायोस्फेर तयार हो जाता है आज मैं एक ग्रहक का किरदार निभा रहा हूँ जिसे अपना तालाब साफ करवाना है मैंने कुछ आदेश दिये हैं हम दो हफतों से ये काम कर रहे हैं हमने सीखा है कि अगर मेंडकों को बाहर जाने का मौका ना मिले तो वो तालाब में मर जाते हैं फर्यावरन के लावा ग्रीन स्कूल में दूसरे आम सब्जेक्ट मैथ, फिजिक्स, जिग्रफी भी सिखाय जाते हैं 40 देशों से बच्चे यहां पढ़ने आते हैं स्कूल कोर्स को अंतराश्ट्रिय मानिता मिल चुकी है आस्ट्रेलिया के टोबी बता रहे हैं कि यह एक फिजिक्स लैब की तरह है इन्हें एक रोलर कोस्टर बनाना है बांस और बेंट से ऐसा रोलर कोस्टर जो चले भी काम भी करें हमारा विजार था कि हम आसपास की प्रकृती से कुछ लें और सब कुछ खुदी बनाएं जिससे कि अलग-अलग द्रिश्टिकों से इसकी गती को देखा जा सके इससे चात्रों को अपनी रचनातमक्ता के लिए वक्त और जगह मिलती है बांस के साथ बेद के साथ और आपस में या हम स्कूलों में पारंपरिक क्लास से कहीं ज्यादा दिलजस्प होता है वैसे तो अभी मैट्स की क्लास है लेकिन शुरुवात होती है इसराइली फोग दांस से ग्रीन स्कूल में इसे टिकाव शिक्षा का नाम दिया गया है यानि बच्चे रोज मर्रा में इस्तिमाल होने वाले क्षम्ताएं हासिल करते हैं और साथ ही परियावरन का ख्याल रखना भी सीखते हैं मैं इस फोग दांस के जरिए बच्चों को काइनिस्थेटिक सिखा सकता हूँ यानि आगे बढ़ना, पीछे हटना, शरीर संतुलन रखना, दाएं और बाएं हिलना ये सब हमारे शरीर की अद्दुख शमताएं हैं और इसलिए टिकाव शिक्षा बाकी सब से कुछ हट कर हैं ये सीख जीवन में आपका साथ देगी, टेवल विश्व विद्याले के लिए ये नहीं है दोपहर के खाने का वख, बाली के पारम पर एक पकवान या इटली का पास्ता, साथ में स्कूल के बगीचे के ताजे टमाटा खाना केले के पत्तों पर खाया जाता है, बरतन धोने नहीं पढ़ते और पानी कम खर्च होता है लेकिन ऐसे स्कूल में बच्चों की फीस ज्यादा है, सालाना करीब 5 लाख रुपए की रकम स्थानीय माबाप नहीं दे सकते ग्रिन स्कूल बाली में रह रहे हैं रईस विदेशियों के लिए हैं लेकिन जो बच्चे यहां पढ़ते हैं वे शायद भविश्य में अपने सपने पूरे कर सकते हैं